हाँ भाई, क्या हाल चाल, बढ़िया। तो यार आज की वीडियो में हम बात कर रहे होंगे क्लास 10th mathematics की। गाइस क्लास 10th mathematics के लिए बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, भाई कैसे भी पास करवा दो, ये करवा दो, भाई बहुत ज़्यादा वीक है मैथमेटिक्स, ये वो। तो इस चीज़ को देखते हुए मुझे तो मेहनत करनी पड़ी 3-4 दिन, लेकिन एक ऐसी पीडीएफ तैयार कर दी जिसके अंदर पूरा का पूरा पेपर का पैटर्न है कि भाई कैसे कैसे क्वेश्चंस आएंगे, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, क्या तुम्हें पढ़ना है इन 2-3 दिन के अंदर ताकि तुम मैथ का पेपर फोड़ सको। ये पीडीएफ बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइन की गई है, क्योंकि इसको डिज़ाइन करने में 3 से 4 दिन लगे हैं। मैंने haryana board के पैटर्न को समझकर वो टाइप ढूंढ निकाले हैं जिनके क्वेश्चंस आपके पेपर में आने वाले हैं। तो वो सारे टाइप हर एक चैप्टर का, यानी कि आपके सारे चैप्टर्स रियल नंबर से लेकर प्रोबेबिलिटी तक हर एक चैप्टर में कहाँ कहाँ से कौन से टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, क्या आपको पढ़ना चाहिए, सब कुछ बता दिया है। और एक और बात ध्यान रखो, अगर मैथमेटिक्स का पेपर फोड़ के आना है, एक नंबर का करके आना है, तो भाई आपको जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैथमेटिक्स में रटने से काम नहीं चलेगा। इंग्लिश में आपने रट लिया होगा कि लेंचो ये वो, नहीं, मैथमेटिक्स में समझना पड़ेगा। एक क्वेश्चन रट भी लोगे तो पेपर में अलग टाइप का आ जाएगा, वैल्यू बदल देंगे। तो आपको समझकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आपको पैटर्न समझ में आ गया, प्रैक्टिस करके उसके सॉल्यूशन कैसे होते हैं, कौन-कौन से स्टेप्स हैं, कौन-कौन सा फॉर्मूला लगा है, तो ही आप कर पाओगे। वरना चाहे मैं पीडीएफ दे दूं, चाहे भगवान उतर के पीडीएफ दे दे, नहीं हो सकता। क्योंकि मैथमेटिक्स का सिंपल रूल है, जो कॉपी भरेगा, कॉपी भरने का मतलब प्रैक्टिस करेगा, वही पास होगा, वही अच्छे नंबर लेके आएगा। तो आप एक 10 रुपये की कॉपी खरीद लो, ये 2-3 दिन बचे हैं, इसके अंदर उस कॉपी को भर के चले जाओ प्रैक्टिस कर करके। जो मैंने टाइप ऑफ क्वेश्चंस बताए हैं उन टाइप के दो-दो क्वेश्चन भी कर जाओ, यानी कि यहाँ पर होंगे लगभग 40 टाइप ऑफ क्वेश्चंस। तो उस 40 मतलब 80 क्वेश्चन तुम अगर कर जाओ तो भाई तुम मैथ का पेपर फोड़ के आने वाले हो, गारंटी है। तो ये जो पीडीएफ है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी डाउनलोड करने के लिए। चलिए मैं आपको पीडीएफ दिखा देता हूँ और इसका पासवर्ड भी बता देता हूँ। भाई बहुत मेहनत से बनाई है, यहाँ पर सीबीएसई से भी कुछ कंटेंट उठाया है, इसके अलावा haryana board का पैटर्न है उसको देखकर बनाई है। अब ऐसी और भी पीडीएफ बनी हुई है, लेकिन मैंने haryana board के लिए स्पेशल क्यों बनाई, क्योंकि यहाँ पर जो है haryana board का पैटर्न थोड़ा सा अलग है, तो इसीलिए ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान रखना, इसके अंदर जो है आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस बताए गए हैं, क्वेश्चंस नहीं बताए गए, तो आपको इन टाइप के क्वेश्चंस को ही पढ़ना है। क्वेश्चंस के लिए तुम कहोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, उसमें तुम्हें क्वेश्चंस की लिस्ट दे दूंगा कि भाई ये ये क्वेश्चंस हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो कमेंट कर देना। चलिए अब पीडीएफ देखते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये है हमारी वो पीडीएफ। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो पीडीएफ प्रेजेंटेशन है इसके अंदर कैसे कैसे मस्त तरीके से आपको बताया गया है कि भाई कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट चैप्टर हम ओपन करते हैं, तो ये देखिए रियल नंबर्स। देखिए कितनी अच्छी तरीके से ऐसा कंटेंट तुम्हें मिल सकता है haryana board में, मुझे नहीं लगता। यहाँ पर देखो, find the H C M L C F using prime power factorization, find H C M L C F verify relationship, यानी कि एक एक चीज़ बताई गई है। प्रूविंग इरेशनल नंबर, अब देखिए यहाँ पर हमने बता दिया under root two, under root three, two plus five, under root three, यानी कि पैटर्न यही रहेगा। अब क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, कहने का मतलब अंडर रूट सेवन आ जाए, अंडर रूट थ्री आ जाए, कुछ भी आ जाए, लेकिन पैटर्न यही रहेगा क्वेश्चंस का। अब जो स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स वाले हैं वो इस टाइप के क्वेश्चंस भी ज़्यादा प्रैक्टिस कर ले, ये भी नीचे लिख दिया है। तो इतनी त-, अच्छे तरीके से डिज़ाइन की गई है कि अगर तुम ये डाउनलोड करके इसको 20 मिनट, इसमें 20 पेज हैं, ध्यान से पढ़ लो और फिर प्रैक्टिस करो ना मैथमेटिक्स की, तो एक नंबर का पेपर होगा तुम्हारा। आगे देखो, आगे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो सेकंड चैप्टर आ गया पॉलिनोमियल्स। देखो एक नंबर से कलरफुल, यहाँ पर टेक्स्ट लगा लगा के एक नंबर से डिज़ाइन की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये पॉलिनोमियल्स के चैप्टर्स हैं, उसके इंपॉर्टेंट पैटर्न हैं, क्वेश्चंस हैं कि भाई कहाँ कहाँ से किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, चाहे वो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इक्वेशन बनाना हो, कुछ भी करना हो। इसके अलावा यहाँ पर pair of linear equations in two variable, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं, सारी चीज़ें बता दी। प्रैक्टिस इस टाइप के क्वेश्चंस की कर लीजिए, ये भी लिख दिया। और क्या चाहिए भाई। इसके बाद ये देखो कितनी अच्छी तरीके से डिज़ाइन की है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सारी चीज़ें बता दी हैं इसके अंदर कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर आप देख सकते हो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी के अंदर बता दी है कि भाई कॉमन डिफरेंस निकालने के क्वेश्चंस आएंगे या फिर एनथ टर्म निकालने के क्वेश्चंस आएंगे, क्या होगा क्या नहीं। और केस स्टडी क्वेश्चंस भी दिया है, एक केस स्टडी एपी वाले चैप्टर से आ सकता है 99%। तो इस टाइप के आएंगे, उसमें आपको एक स्टेटमेंट देंगे और एक फोटो देंगे, तुमसे एपी बनवाएंगे। एपी कैसे बनेगी सुनो ध्यान से। Your friend Veer wants to participate in a 200 metre race, यानी कि एक फ्रेंड है आपका वीर जो एक 200 मीटर रेस में भाग लेना चाहता है। He can currently run that distance in 51 second and with each day of practice it takes him 2 second less. यानी कि ये देखो इस तरीके से करना है, 51 सेकंड लेता है रोज़ वो, लेकिन रोज़ 2 सेकंड कम करता जाता है, तो इक्यावन माइनस दो फिर उनचास हो जाएगा, उनचास माइनस दो सैंतालीस हो जाएगा। तो इसकी एपी क्या बनेगी, ये बी ऑप्शन, इक्यावन उनचास सैंतालीस इस टाइप से, ठीक है। तो ऐसे एपी बनानी है। केस स्टडी इजी आएंगे, एपी से ही ज़्यादातर आएंगे, या फिर वो स्टैटिस्टिक्स से आएंगे, या फिर जो है ट्रिग्नोमेट्री जो है एप्लीकेशंस वाले चैप्टर से आएंगे, इस टाइप से आएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। सो फ्रेंड्स ऐसे ही सारे के सारे चैप्टर्स यानी कि आपके रियल नंबर से लेकर प्रोबेबिलिटी तक सारे के सारे चैप्टर्स के ये जो है पीडीएफ तैयार है। डिस्क्रिप्शन में ये फ्री ऑफ कॉस्ट, इतनी मेहनत जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट तुम्हें दे रहा हूँ ताकि तुम एग्जाम फोड़ के आओ। डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर लो। पासवर्ड बता देता हूँ, इसका पासवर्ड रहेगा 2000 यानी कि दो हज़ार, दो हज़ार पासवर्ड है इसका।
डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक है, उस पर क्लिक करोगे, पासवर्ड मांगेगा, 2000 भर देना और उसके बाद इसको डाउनलोड कर लो और पढ़ लो भाई। इसको जो है तगड़ी तरह तैयार कर लो। इसमें जितने भी टाइप ऑफ क्वेश्चंस बताए हैं इससे बाहर एक भी नहीं आएगा। पूरा का पूरा पैटर्न जो है वो इसी पीडीएफ में जो बताया गया है उसी टाइप पे आएगा, वही क्वेश्चंस आएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सिर्फ वैल्यू बदलेगी। तो इसको डाउनलोड करके एक बार ज़रूर पढ़ लेना, वरना मेरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो और आ रही है मैथमेटिक्स की, जो कि तुम्हारे एग्जाम में चार चांद लगा देगी, जिसमें फ्री ऑफ कॉस्ट एक पीडीएफ मिलेगी क्वेश्चंस की, उनको प्रैक्टिस कर लेना। मैथमेटिक्स में एक बात ध्यान रखो, वैल्यूज चेंज हो सकती है, लेकिन टाइप ऑफ क्वेश्चंस में तुम्हें सारा का सारा बता दूंगा कैसा क्या आ रहा है। उसके बाद साइंस और उसके बाद एसएसटी। एसएसटी का पेपर थोड़ा सा हार्ड हो सकता है, उसके लिए हमें तगड़ी तैयारी करनी पड़ेगी, लेकिन चलो वो आगे की बात है, तो कल आ जाएगी वो वीडियो, सब तैयार रहना। फिर मिलते हैं, जय हिंद जय भारत।